तेश्क मार और आपका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब जैनल इजी फिजिक्स बाई सित्य पाल सियाग के अंदर आप जानते हैं हमने क्लास 7 का मैथमेटिक स्टार्ट करवा दिया जिसका पहला चैप्टर है इंटिजर्स जो ये नंबर लाइन है ये टेंप्रेचर को डिनोट कर रही है तेंप्रेचर को शो कर रही है और किस स्केल पे शो कर रही है डिगरी सेल्सियस में आपको पता है डिगरी सेल्सियस में टेंप्रेचर को हम शो करते हैं तो ये line है जो टेंप्रेचर को डिगरी सेल्शियस में शोग कर रही है at different places अलग-अलग प्लेशिज पे अलग-अलग degree temperature डिगरी सेल्शियस में temperature को शोग कर रही जैसे Simla है Simla का 5 degree Celsius जैसे Simla का temperature है Simla का temperature है 5 degree Celsius अब बात आती ही उटी की 15 degree Celsius है ऐसे ही बेंगलूरू का 22 डिगरी सेल्शिस है सिरी नगर का माइनस 2 डिगरी सेल्शिस है लाहूल स्पिति का है माइनस 8 डिगरी सेल्शिस ऐसे ये नमबर लाइन in places का temperature शो कर रही है अब पूछ रहा ये observe this number line इस number line को देखो आप and write the temperature of the places marked on it और क्या write करना आपको, क्या note करना आपको temperature note करना है किन places गा, जो places इस line पे mark किये गए है वे places है, लाउल स्पिति, सिरी नगर, सिमला, उटी, बेंगलूरू ये places है, तो हम पहले करेंगे ए part पहले देखते हैं इस number line को देख लिया आपने number line को अब क्या उबजरो करना हमने, क्या temperature लिखना है और किन किन का लाउल स्पिति, स्री नगर, सिमला, इन सभी places का आपको temperature लिखना है write the temperature of the places marked on it अब पहले क्योस्टन का हमारा answer क्या है पहले क्योस्टन का answer है लाउल स्पिति, माइनस 8 degree Celsius ये लाउल स्पिति का temperature है सिरी नगर सिरी नगर का क्या है temperature है माइनस 2 degree Celsius है सिमला सिमला का temperature कितना है 5 degree Celsius है अब बात आती है उटी की उटी का temperature है 15 degree Celsius अब है बैंगलूरू बैंगलूरू का सोरी उटी का temperature है 14 degree Celsius क्यों 50 से एक पिछे है ना ये 14 है ये 14 degree Celsius अब बात आती है बैंगलूरू की बैंगलूरू का है 22 degree Celsius ये तो हमारा हो गया है अब बात में क्या पुछरा है what is the temperature difference between the hotest and the coldest place भाई ये temperature difference पूछ रहा है किन किन के बीच में hotest place कौन सा हमारा आपको पता है जब degree Celsius बढ़ती है तो जितनी degree Celsius ऊपर होगी मतलब ये बैंगलूरू का temperature देख लो आप 22 degree Celsius है तो ये सबसे ज़्यादा है क्योंकि जब-जब degree Celsius बढ़ती है तो temperature बढ़ता है और जब-जब नीचे आती है माइनस में चली जाती तो temperature घटता है हमारा सरदी हो जाती है अब ये है बैंगलूरू का 22 degree Celsius और सबसे कम है लेप्ट साइड में लाहुल स्फिती का जो है माइनस 8 degree Celsius इनके बीच में हमें temperature difference बताना है आपको पता है जब हमें किसी के बीच में difference बताना हो तो हम सब्ट्रेक्ट करते हैं तो हम ये कैसे करेंगे सबसे पहले ले लो आप 22 degree Celsius जो है बैंगलूरू का temperature और फिर ले लो आप लाहुल स्पिती का temperature जो है माइनस 8 degree Celsius अब 22 degree Celsius में से 8 degree Celsius सब्ट्रेक्ट कर रहे हैं और 8 degree Celsius है माइनस का माइनस 8 degree Celsius सब्ट्रेक्ट कर रहे हैं 22 में से आपको पता है जब माइनस माइनस की प्रोडक्ट करते हैं तो पलस आता है तो यहां आ जाएगा पलस 22 डिगरी सेल्शियस पलस 8 डिगरी सेल्शियस आ गया हमारा 30 डिगरी सेल्शियस तो यह B पार्ट का हमारा अंस्वर आ गया यह किसका अंस्वर आ गया What is the temperature difference between hotest जो सबसे hot place है, सबसे गरम जगह है और सबसे ठंडी जगह है उनके temperature का difference आ गया जो है 30 डिगरी सेल्शियस अब हमारे सी पार्ट की बात करते हैं हम सी पार्ट क्या कहता है यह मैं रब कर देता हूं क्योंकि space की problem हो रही है यहां पे तो हमारा सी पार्ट क्या कहता है What is the temperature difference between lahul spiti and siri nagar temperature पूछ रहा है यह difference फिर फिर और किस के बीच में lahul spiti और siri nagar के बीच में temperature difference फिर हम क्या करेंगे subtraction करेंगे हम सी पार्ट का लिख लो आप minus 2 degree Celsius और lahul spiti का है minus 8 degree Celsius subtract करेंगे हम और minus 8 degree Celsius यह तो आ गया lahul spiti का यह सी पार्ट क्योंकि से हम छोटा number subtract करते हैं यहाँ पे जो minus 8 degree Celsius यह छोटा है आपको पता है 2 degree Celsius से list है यहाँ पिर फिर वही बात आ गई minus minus की multiplication और यह जो पलस हो जाएगा minus 2 degree Celsius पलस 8 degree Celsius यह आ गया 6 degree Celsius 6 degree Celsius इनके बीच का difference आ गया यह किन दोनों के बीच का लाहुल स्फिती और शिरी नगर के बीच का temperature difference है 6 degree Celsius अब यह पूछ रहा है can we say temperature और शिरी नगर और शिरी नगर का temperature और शिरी नगर का temperature दोनों साथ में लिये जाते हैं is less than the temperature is less than the temperature of is less than the temperature add similar यह पहले क्योस्चन वाड़े आगे बीच में add similar और शिरी नगर का temperature हमें साथ में लेंगे तो वो कि से less होगा similar so it is also less than the temperature of शिरे नगर वह यह पता बताना हमें कि वो शिरी नगर की temperature से भी less होगा गया डीप आइड़। कह रहाँ जब शिरी नगर शिरी नगर का और सिमला का temperature हम साथ मिलेंगे पहले तो सिरिनगर और सिमला का temperature देखते हम क्या है और together कहा है तो यहाँ पर addition होगा सिमला का है 5 degree Celsius और सिरिनगर का है minus 2 degree Celsius अब इन दोनों को add करेंगे आ जाएगा 3 degree Celsius यह together temperature है किस-किस का सिमला और सिरिनगर का अब यह क्या कह रहा है जब हम साथ मिलेंगे temperature है सिमला और सिमला का is less than the temperature at सिमला यह सिमला के temperature से less होगा क्योंकि सिमला का temperature 5 degree Celsius है और यह थरी तो less है यह तो सिमला के temperature से आपको पता है यह less than का symbol है अब यह क्या कह रहा है it is also less than the temperature तेम्परेचर ओफ सिरी नगर के टेम्परेचर से भी लेस है आप देखो सिर नगर का टेम्परेचर कितना है सिर नगर का है माइनस टू डिगरी सेल्सियस यह तो ग्रेटर हो गया यह हमारा अनसूर आगया यह सिर नगर के टेम्परेचर से तो ग्रेटर है क्योंकि सिर नगर का टेम्परेचर तो माइनस टू डिगरी सेल्सियस है और इन दोनों को टूगैदर ले रहे हैं तो इन दोनों का टूगैदर टेम्परेचर है थरी डिगरी सेल्सियस तो यह सिर अर गीवन for positive marks are given for correct answer. जब हम सही उत्पर देते हैं किसी question का तो हमें positive mark मिलते हैं. and negative marks are given for incorrect answer और जब हम किसी भी question का गलत उत्तर देते हैं तो हमें negative marks मिलते है if jacks, ये कोई jack नाम का ये कोई लड़का है score in 5 successive rounds 5 round खेलता है वो मतलब 5 rounds में question के answer देता है पहले round में उसे मिलते 25 marks second round में minus 5, second round में उसने गल्टन्स वर दी होगे third round में मिलते हैं minus 10 fourth round में 15 और last round में मिलते हैं 10 marks what was his total at the end ये पूछ रहा है ये 500 round के बाद में उस total क्या है उसका तो total पूछ रहा तो हम add करेंगे और add किन को करेंगे marks को जो से अब मैं लिखेंगे first round second round third round fourth round fifth round first round में मिले हैं 25 marks second round में मिले हैं minus 5 third round में मिले हैं minus 10 fourth round में मिले 15 और last और final round में मिले उसे 10 marks अब ये पूछ रहा वे total कितने हुए 500 round के बाद में आपको पता हम add करेंगे अगर add करेंगे तो ऐसे करेंगे minus 5 minus 10 क्योंकि ये minus का है ना add का कोई अगर minus और plus मिलेंगे तो minus से आना बाद में पलस 15 पलस 10 माइनस वाड़ां को साथ में ले लुआ तो 25 माइनस 15 पलस 15 पलस 10 ये 15 और ये 15 तो cancel हो जाएंगे क्योंकि ये minus का ये plus का आप 25 में 10 add कर देंगे हम ये आजाएगा 35 ये तो हमारा answer है उसे last में मिले 35 marks अब करेंगे हम 3rd question अब हमारा 3rd question है दस सिरिनगर at सिरिनगर temperature was minus 5 degree Celsius ये कहरा सिरिनगर का temperature minus 5 degree Celsius था कब था on Monday मंडे को सिरिनगर का temperature minus 5 degree Celsius था and then it dropped by 2 degree Celsius ये क्या कहरा कि ये drop हो गया गिर गया 2 degree Celsius on Tuesday Tuesday को ये temperature गिर गया 2 degree Celsius what was the temperature of सिरिनगर on Tuesday तो ये पूछ रहा है Tuesday को सिरिनगर का temperature क्या था सिरिनगर temperature temperature on Monday मंडे को क्या था सिरिनगर का temperature minus 5 degree Celsius अब ड्रोप कब हो आट ये उजडे को सिरिनगर temperature on Tuesday Tuesday को सिरिनगर का temperature क्या होगा 2 degree Celsius ड्रोप हो गया सिरिनगर का temperature Tuesday को और ये क्या कहरा what was the temperature of सिरिनगर on Tuesday अब Tuesday को कैसे बताएंगे मंडे को था minus 5 degree Celsius Tuesday को गिर गया temperature गिर गया तो और minus में चला जाएगा 2 degree Celsius बोल रहा है ये गिर गया तो minus 2 degree Celsius एड हो जाएगा 5 degree Celsius में तो क्या आगया Tuesday को minus 7 degree Celsius ये आगया Tuesday का temperature है अब आगे क्या पूछ रहा है on Wednesday it rose 4 degree Celsius में Wednesday को ये 4 degree Celsius बढ़ गया what was the temperature on this day अब Wednesday को temperature क्या है सिरिनगर का अब लिखेंगे में सिरिनगर temperature on Wednesday Wednesday को क्या होगा सिरिनगर का temperature अब सिरिनगर को का temperature बढ़ गया 4 degree Celsius Tuesday को क्या था minus 7 degree Celsius अब बढ़ गया तो positive है गिर गया तो negative ये बढ़ गया 4 degree Celsius तो 4 degree Celsius पुलस का इसमें add कर देंगे minus का 3 degree Celsius आजाएगा 3 degree Celsius temperature wetness डेको होगा सिरिनगर का ये है हमारा answer हमारा अगला question question number 4 आईए देखते हैं हमारा fourth question है a plane is flying एक जाज उड़ रहा है at the height of 5000 meter 5000 meter उपर एक airplane उड़ रहा है अब वो sea level समुंदर तल से मान लो ये समुंदर तल है ये पाणी है हमारा समुंदर का इसके तल से 5000 meter उपर है ये कोई अब आईजाज है ये उड़ रहा समुंदर तल से उपर कितना 5000 meter 5000 meter at a particular point it was exactly above a submarine अब ये पुछरप कह रहा है कि किसी point पे एक submarine floating 1200 meter below the sea level किसे एक point पे नीचे एक पंडू भी पाणी के नीचे क्या है कि पंडू भी है और कितनी नीचे है 1200 meter समुंदर की गहराई में कि पंडू भी तैर रही है उसी point पे 10 sea level what is the vertical distance between them ये पूछ रहा है उनके बीच की vertical distance है जो दोनों के बीच की वो कितनी होगी अब जो plane उड़ रहा है वो कितना उपर है sea level से 5000 meter और जो पंडू भी तैर रही है पाणी में वो कितना नीचे है 1200 meter sea level से ये sea level से उपर 5000 meter उपर और ये 1200 meter नीचे तो सबसे पहले हम plane की height लिख लेंगे 5000 meter ये तो आगई हमारी अब ये पूछ रहा दोनों के बीच की जो vertical distance है वो कितनी होगी ये तो यहां से लेकर यहां तक होगी vertical distance अब हमारे पास ये तो आगई है 5000 meter यहां तक तो और यहां से निचे कितनी है 1200 meter तो हम दोनों को add कर देंगे ये ये हमारी vertical distance आ गई वर्टिकल डिस्टैंस वर्टिकल डिस्टैंस बित्विन प्लेन एंड सब्मेरीन कितनी आ गई 600 meter 6200 meter ठीक है अब हमारा question 5 देखते हैं हम question 5 में क्या है हमारा fifth question है Mohan deposit rupees 2000 ये rupees का symbol है rupees 2000 in his bank account वह मोहन ने अपने bank account में 2000 रुपे जमा करवा दिये withdraw withdraw का मतलब निकलवाना 1642 1641 रुपे उसने निकलवा लिये from it the next day पहले दिन तो मोहन ने 2000 रुपे बैंक खाते में जमा करवा दिये और उससे अगले दिने 1641 रुपे निकलवा लिये if the withdraw amount of from the account is represented by negative integer जो withdraw amount है अगर हम उसको negative integer से represent करेंगे the how will you represent the amount deposit अब withdraw कितने करवा है उसने 1642 रुपे अगर उसको ये कह रहा है अगर negative integer से represent करेंगे minus 1642 तो जो deposit amount है उसको किस से represent करेंगे सिद्धी सी बात है उसको हम positive integer से represent करेंगे अगर डाल निकलवाने को ये negative से denote करेगा तो हम जो account में add करवा रहे deposit करवा रहे उसको positive integer से denote करेंगे अब ये कह रहा है find the balance in Mohan account after withdraw withdraw के बाद है Mohan के account में कितना balance अब deposit कितने करवा है उसने 2000 रुपीज और withdraw कितने करवाए अब Mohan ने deposit कितने करवाए थे 2000 रुपे 2000 रुपीज और निकलवा कितने लिए withdrawal withdrawal कितने 1642 रुपे 1642 रुपीज ये withdrawal करवा लिए अब ये पूछ रहा है withdrawal के बाद मोहन के account में कितने रुपे बचे तो deposit उसने 2000 करवाए withdrawal उसने 1642 करवाए तो क्या करदेंगे जो withdrawal करवाए उनको सब्ट्रेक्ट करदेंगे जो amount एड करवा था उसने उसमें से सब्ट्रेक्ट करदेंगे withdrawal amount को तो हमारा final answer आ जाएगा अब टू में से जीरो में से टू सब्ट्रेक्ट नहीं होगा इसलिए हम carry लेंगे और carry कहा से लेंगे यहां से यहां 1 रह जाए गया यहां 10 हो गया यहां 9 रह गया carry लेना तो आता आपको यहां 9 हो जाएगा और यहां भी 9 रह गया अब 9 में से 10 में से 2 जाएगे 8 9-4 5 9-6 3 और 1-1 0 तो हमारे पास यह रूपी जा गए कितने 358 रूपे जो उसने विड्राल करवाने के बाद जो मोहन के अकाउंट में रह गए तो यह था हमारा आज का लेक्चर बाकी सम करेंगे हम अगली वीडियो में अगले लेक्चर में आसा आपको लेक्चर समझ में आया होगा अगर फ